Ganeshji की कहानी। एक दिन विनायक जी का मेला लगा था। सब कोई विनायक जी का मेला देखने जा रहे थे। एक छोटी सी लड़की थी, उसने अपनी माँ से कहा, माँ, सब कोई विनायक जी का मेला देखने जा रहे हैं, मैं भी देखने जाऊंगी। माँ ने कहा, तुम क्या करोगी, वहाँ पे बहुत भीड़ है, तुम मे, मेले में कहीं दब दब जाओगी। लेकिन लड़की ने हट किया कि मैं तो ज़रूर जाऊंगी। लड़की की माँ ने दो चूरमा का लड्डू बनाकर अपनी बेटी को दे दिया और जल की घंटी दे दी। वह बोली कि एक लड्डू तो Ganeshji को खिलाकर जल पिला देना और एक लड्डू तुम खाकर जल पी लेना। लड़की मेले में चली गई। फिर जब सब कोई मेला देखकर आने लगे तो लड़की को बोले, घर चलो। वह बोली कि मैं तो Ganeshji को लड्डू खिलाए बिना घर नहीं जाऊंगी। वह लड़की Ganeshji के आगे बैठ गई और कहती गई, Ganeshji एक लड्डू तुमको, एक लड्डू मुझको। ऐसे करते करते सारी रात बीत गई। इधर Ganeshji मन में सोचने लगे कि अगर इसका लड्डू नहीं खाऊंगा तो यह वापस घर नहीं जाएगी। फिर Ganeshji ने अपना स्वरूप धार कर लड़की से लड्डू लेकर खा लिए और जल पी लिया। लड़की से Ganeshji बोले कि तुम्हें जो चाहिए सो मांग लो। तब लड़की ने कहा, मुझे तो मांगना नहीं आता। Ganeshji बोले, जैसा मांगना आता है वैसा ही मांग लो। वह लड़की बोली, अन्न मांगू, धन मांगू, लाज लक्ष्मी मांगू, नौखंड महल चौरासी दिया, हाथी हंस बांदी, खूटीहार सेज भरतार, पूत पालन दूध हालन, गोदी भाई, आंगन भतीजा रुंझुन बैल, इतनो ही मांगू। विनायक जी बोले, लड़की तुम छोटी सी दिख रही थी पर बहुत कुछ मांग लिया, पर तुम अपने घर जाओ, तेरे पास सब कुछ हो जाएगा। फिर वह लड़की रुंझुन बैल में बैठकर सारा सामान और सबको साथ लेकर घर गई। तब लड़की की माँ बोली कि सब कोई तो मेला देखकर आ गए, तुम कहाँ रह गई थी? लड़की बोली, सब कोई तो मेला देखकर आ गए, लेकिन मैं तो विनायक जी को चूरमे का लड्डू खिलाकर और पानी पिलाकर ही आई हूँ। तब विनायक जी मुझ पर प्रसन्न हो गए और मुझे इतना धन और परिवार दिया है। लड़की की माँ और दुनिया देखती रह गई। सब कोई विनायक जी को बहुत मानने लग गए। हे विनायक जी महाराज, जैसे उस लड़की को टूटे वैसे सभी को टूटना। कहते सुनते हुंकारे भरते अपने सारे परिवार का ध, परिवार को धन देवे और सबका भला होए।
लपसी तपसी की कहानी। एक लपसी था, एक तपसी था। तपसी तो भगवान की तपस्या करता था, लपसी सवा सेर लापसी बनाता था और भगवान के भोग लगाकर घंटी बजाकर जिम लेता था। एक दिन दोनों लड़ पड़े। लपसी बोल, बोला लपसी बोला मैं बड़ा हूँ और तपसी बोला मैं बड़ा हूँ, क्योंकि मैं सारा दिन तपस्या करता रहता हूँ। इतने में उधर से घूमते फिरते नारद जी आए और पूछे कि तुम लोग क्यों लड़ रहे हो? दोनों ने कहा कि हम में से कौन बड़ा है। नारद जी बोले, इसका फैसला मैं कल कर दूंगा। दूसरे दिन नारद जी ने सवा करोड़ की मुंदड़ी उनके आगे गिरा दी। लपसी ने मुंदड़ी देखी और सोचा, अगर मैं इसको ले लूँगा तो कोई आकर मुझे मार देगा, और उसने मुंदड़ी नहीं उठाई। तपसी ने मुंदड़ी देखी तो झट उठाकर अपने घुटे घुटने के नीचे छिपा ली और तपस्या करने लगा। लपसी ने सवा सेर लापसी बनाई, भगवान के भोग लगाकर जीम लिया। नारद जी आए तब दोनों पूछने लगे कि कौन बड़ा है। नारद जी ने तपसी से कहा, तुम्हारे घुटने के नीचे क्या है? तपसी ने घुटना उठाया तो सवा करोड़ की मुंदड़ी निकली। नारद जी बोले, इतना bhajan भाव करके भी तुम्हारे मन से चोरी नहीं गई। चोरी करने से तुम्हारी तपस्या भंग हुई है, इसके कारण लपसी बड़ा हो गया। तब तपसी बोला, महाराज मेरा यह पाप कैसे उतरेगा? मेरी तपस्या का फल मुझे कैसे मिलेगा? तब नारद जी बोले, कार्तिक मास में स्त्रियां कार्तिक नहावेगी और वे अपना पुण्य तुम्हें देगी, तब यह पाप उतरेगा। वह बोला कि मुझे अपना फल कैसे देगी? तब नारद जी ने कहा, आज से सब कहानियाँ सुनकर तुम्हारी कहानी नहीं कहेगी तो कार्तिक का फल तुम्हें मिलेगा, और धोती देकर गमछा नहीं देंगी तो फल तुम्हें मिलेगा, साड़ी देकर कब्जा नहीं देगी तो फल तुम्हें मिलेगा, सीधा देकर दक्षिणा नहीं देंगे तो फल तुम्हें होगा, ब्राह्मण जिमाकर दक्षिणा नहीं देंगे तो फल तुम्हें होगा, दिया से दिया जलाएंगे तो फल तुम्हें होगा। इतना कहकर नारद जी चले गए। तब से कोई भी कहानी कहने के बाद लपसी तपसी की कहानी कहे और कहानी का फल मिला है। सब कहानी के आखिरी में बोलना। चंदन री चौकड़ी मोत्यारा हार, सूरज जी रानादेरा भरतार, सेज विनायक सेजन गारा, कड़ा काकड़ा सोनारा बाकड़ा, धुंड धुंडाळा सुंड सुंडाळा, ओछी पिंड्या कामन गारा, तप्यो बैठ्यो तपरी पाळ, म्हे भेट्या हरजी रे द्वार, तप्याने हुईजे तपरो फळ, म्हाने म्हाका कहानी रो फळ। विश्राम देवतारी विश्राम बाड़ी, जामे बैठी कन्या कुंवारी, आज तो काई सोवे, आज तो जो भी त्योहार हो उसका नाम लेना। आज तो गौर माता विनायक जी लपसी तपसी पथवाड़ी माता री बाड़ी सोवे, इन सोव्या काई हुए, अन्न हुए धन हुए लाभ हुए लक्ष्मी हुए, निपुत्र्याने पुत्र हुए बिछड़्याने मेल हुए, साईरा दर्शन दीजो गादीरो बेसन दीजो, सासू रो पुरसन दीजो, बहू रो जीमन दीजो। बेटा पोता राज दीजो। पोता रांधी राबड़ी, दोयता रांधी खीर। मीठी लागे राबड़ी, खाटी लागे खीर। घिलोड़ी में घी दीजो, तिलोड़ी में तेल। आओ सावरिया थाको म्हाको सारा रो सीर। चंदन री चौकड़ी मोतिया रा आखा। कहानी सुनन वाला, केवन वाला, हुंकारो भरन वाला सगळा ने कहानी रो फल मिलजो।